गाज़ेबाद में आज शाम पुलिस और बदमाशों की बीच मुटबेड हुई है मुटबेड गाज़ेबाद के फारुक नगट चुराहे पर पुलिस की चेकिंग के दोरान हुई है गाज़ेबाद पुलिस फारुक नगट तिराहे पर शांग की चेकिंग कर रही थी तबी उन्हें दो संदिक द्व्यक्ती बाइक पर आते हुए दिखाई दिये तो पुलिस ने उन्हें रुखने का इशारा किया लेकिन दोनों बदमाशों ने बाइक दोडा दी और पुलिस पर फायर कर दिया पुलिस बदमाशों के पीछे लग गई और इसी बीच पुलिस ने फाइरिंग करते हुए एक बदमाश के पैर में गोली मार कर घायल कर दिया गोली लगने से एक बदमाश जुल्फिकार बाइक से गिर गया वहीं दूसरा बदमाश नसीब मौकी का फायदा उठाकर फराव हो गया आज शाम को करीब पांच बजे के बाद थाना साइवाबाद क्षेतर में एक पुलिस मुटवेड हुई है जिसमें एक जुल्फिकार और जुल्लू नाम का बदमाश है जो गोली लगने से घायल हुआ है उसको एडमिट करा दिया गया है और वो वर्स 2009 में घटना हुई थी साइवाबाद शेतर में ही फरूफ नगर चोपी में आगजनी और तोरफोड की एक बड़ी घटना हुई थी जिसका यह मुख अभ्यूख था और इसकी तलाश की जा रही थी वर्स 2009 से ही अन्य सभी जो आरोपी है वो फकरे जा चुके थे और उनके गुरुद्द लीगल एक्शन भी लिया जा चुका था इसकी तलाश एक दशक से की जा रही थी इसकी कंभीरता को देखते हुए इसक चकिंग के दौरान संदिक्द बाइक सवारों को रुपने का इशारा किया गया तो इन लोगों ने तेजी से अपनी बाइक को भगा लिया तो आगे जाके पुलिस पार्टी को अलट करते हुए घेराबंदी की गई घेराबंदी के बाद यहां बबलू भठा एक जगा परत यह बाइक चोरी की बताई जा रही है और इनके पास से 315 बोर का तमंचा और कुछ कार्थूस वगएरा बरामत हुए है और जो इनिशल जानकारी मिली है तो अभी अन्य मुकद्मों की जानकारी की जा रही है कि जुल्फिकार की उपर अन्य और कौन-कौन से मुकद्मे थे लेकिन जो अभी प्रारंबिक जानकारी मिली है उसमें यह भी पता चला है कि 2018 से यह फ्राड और ठगी के केस में जोत्फुर राजस्तान से भी जेल भेजा गया था और जो इसको एड्मिट करा दिया गया और जो लीगल एक्शन हो लिया जा रहा है